हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या लेवल्स रहेंगे और साथ ही कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डालेंगे इनके ऊपर। तो शुरुआत कर लेते हैं कि यहाँ पर ट्यूसडे को यानी कि 1 अक्टूबर 2024 को क्रूड ऑयल और USOIL में क्या लेवल्स रहेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पिछली वीडियो में हमने आपको लेवल दिए थे, यहाँ पर देख सकते हैं इसके ऊपर इसने ओपनिंग करी थी पहले, थोड़ा सा रेड आया, लेकिन उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट TARGET हमारा अचीव हुआ, उसके बाद सेकंड TARGET भी यहाँ पर अचीव हुआ और उसके बाद यहाँ पे नीचे को ये गिरा और नीचे को गिरने के बाद यहाँ पर हमारे जो डाउन साइड के लिए यहाँ पर जो है यहाँ तक ये कैंडल आई है और उसके बाद वापस इसने मूव कर लिया। अब सबसे पहले तो यहाँ पर देख सकते हैं कि शॉर्ट कवरिंग थोड़ी सी हुई थी सुबह सुबह और उसके बाद यहाँ पर जो इम्पैक्ट पड़ने लगा वो पड़ने लगा जो डिमांड इंक्रीज़ हो रही है उसका। अब डिमांड जो इंक्रीज़ हुई है वो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि सप्लाई बढ़ रही है, ओपेक कंट्रीज़, सऊदी अरेबिया और रशिया का उसका साथ है पूरा कि जो है प्रोडक्शन वो उन्होंने डिसाइड किया है ओपेक कंट्रीज़ ने, और जो सऊदी अरेबिया है मेनली उसने कि वो अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाएगा, मार्केट में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाएगा क्रूड ऑयल की, तो रशिया ने उसका साथ भी दिया है। तो उसकी वजह से यहाँ पर जो है क्रूड ऑयल की सप्लाई बढ़ रही है। सेकंड जो डिमांड है वो घट रही है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, चाइना फैक्टर है, साथ ही यूनाइटेड स्टेट्स फैक्टर है, तो वहाँ पर डिमांड भी घट रही है। तो डिमांड घटना और सप्लाई का बढ़ना, उसकी वजह से यहाँ पर अगेन गिरावट हमें देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पर जो है उसके बाद देख सकते हैं ऊपर की ओर को भी गया। रीज़न उसका था कि साउथ यहाँ पर जो मिडिल ईस्ट है उसमें टेंशन बढ़, बढ़ती जा रही है, जैसे कि इसराइल और हमास और अब ईरान जो है उनके बीच में अब युद्ध हो, हो रहा है और इसराइल जो है वो नई नई टेक्निक से जो है उनके ऊपर अटैक भी कर रहा है, तो वो और ज़्यादा टेंशन्स को बढ़ा रही हैं चीज़ें। तो उसकी वजह से यहाँ पर जो है अब जो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है वो है सप्लाई की प्रॉब्लम, वहाँ से सप्लाई की थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये ऊपर की ओर को गया। लेकिन जो है डिसाइडिंग फैक्टर कुछ भी नहीं है। अगर हम यहाँ पर जो है वन डे के टाइम फ्रेम की बात करते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या बन रहा है, यहाँ पे एक डोजी टाइप बन रही है, मतलब जितना ऊपर गया उतना ही नीचे आया और उसके बाद यहाँ पर अभी डिसाइड ही नहीं हो पा रहा है कि जाना किधर को है, क्योंकि जो फोर्सेज हैं मार्केट में, जो फोर्सेज लग रही हैं वो दोनों साइड सेम लग रही हैं। जैसा कि मैंने आपको अभी बताई, जो, जो रीजंस बताए मैंने आपको अभी, डाउन साइड और ऊपर की तरफ, दोनों तरफ के लिए सेम चीज़ें ही जो हैं एक, एक दूसरे, मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन को लेके जाए। कोई अगर न्यूज़ है वो नीचे को लेके जा रही है तो कोई न्यूज़ है वो इसको थोड़ा सा उतना ही ऊपर लेके आ रही है, उसकी वजह से डिसाइड ही नहीं हो पा रहा है कि किस तरफ को मूव करें। और यहाँ पर छोटे-मोटे ट्रेड्स आपको देखने को मिल सकते हैं दिन के दौरान, लेकिन बहुत बड़े मूव्स ऐसे केस में नहीं हमें देखने को मिलते। वापस स्विच कर लेते हैं यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम पर। तो यहाँ पर वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर हम यहाँ पे लेवल्स की बात करें तो लेवल्स के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि डाउन साइड के लिए यहाँ पर इसने रेड कैंडल की क्लोजिंग दे दी है। नेक्स्ट TARGET हमारा डेफिनेटली 5741 तो रहना ही रहना है। यहाँ पर अभी इसने मीन से कैंडल क्लोज हुई और उसके बाद नेक्स्ट TARGET, मैंने आप वैसे आपको यही TARGET देना था कि अगर यहाँ रेड कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा ये रहेगा। तो अभी यहाँ पे जो है दस बज गए, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल शुरू हो गई तो वो क्लोज उस, उसने यहाँ पर दिया इस रेड कैंडल के नीचे, मीन्स इस लाइन के नीचे, यानी कि फाइव सेवन सिक्स एट के नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आई तो नेक्स्ट TARGET हमारा यहाँ पर फाइव सेवन फोर वन रहेगा। अगर इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पे रहेगा वो यहाँ पर रहेगा ये लेवल, ये है यहाँ पे फाइव सेवन वन वन का। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पे रहेगा वो रहेगा फाइव सिक्स एट फाइव का डाउन साइड के लिए, ये हमारा नेक्स्ट TARGET रहेगा। और उसके बाद भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पे रहेगा फाइव सिक्स फाइव एट का। और दोस्तों ऊपर की तरफ के लिए यहाँ पर अगर फाइव सेवन सिक्स एट के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है अगर वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET है यहाँ पे वो रहेगा ये लेवल, यानी कि यहाँ पर ये लेवल है फाइव सेवन नाइन एट का। अगर फाइव सेवन नाइन एट के ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पे रहेगा वो रहेगा यहाँ पे फाइव एट थ्री जीरो का। और उसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET फाइव एट फोर नाइन का रहेगा। लेकिन दोस्तों ग्रीन कैंडल इतनी लंबी ऊंची कैसे जा, जाएंगी, तो उसका आंसर मैं आपको दे दूं कि हमने जो डाटा वाली वीडियो यहाँ पर बना रखी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है अभी तक तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए, क्योंकि नेक्स्ट डे यहाँ पर शाम को बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है, S and P manufacturing PMI और साथ ही उसके आईएसएम मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई और साथ ही जो यहाँ पर आ रहा है न्यू जॉब ओपनिंग्स का डाटा आ रहा है। और ये डाटा जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पर पीएमआई का डाटा इंक्रीज आया तो फिर क्रूड ऑयल में अच्छा मूव आएगा ऊपर की ओर को, लेकिन अगर यहाँ पर पीएमआई जो है वो डिक्रीज आता है तो फिर क्रूड ऑयल का यहाँ पे डाउन साइड को मूव आएगा। पूरा डिटेल हमने आपको उस वीडियो में यहाँ पे दे रखी है। डेली हम आपके लिए वो डाटा वाली वीडियोस लेके आते हैं, आप उन वीडियोस को देखा कीजिए और उन वीडियोस में जो हमने आपको बताया होता है उस टाइम पर आपको अच्छे मूव्स देखने को मिलते हैं, क्योंकि उस टाइम पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट डाटाज आते हैं और उस टाइम ही हमें बहुत बढ़िया मूव देखने को मिलते हैं। लेकिन वो उसमें जब आप एंट्री करते हो उसके बेसिस पर, उन डाटा के जो इन्फॉर्मेशन होती है उनके बेसिस पर, तो आपने जितना हो सके उतना जल्दी जो है प्रॉफिट लेकर के निकलना होता है। पंद्रह बीस मिनट के अंदर अंदर आपको प्रॉफिट लेके निकलना होता है। मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया है ऐसा, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। और दोस्तों यहाँ पर उस डाटा की वजह से यहाँ पर हमें ऊपर की तरफ को या नीचे की तरफ को एक साइड को हमें मूव देखने को मिल सकता है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। तो ये लेवल्स हमने आपको बताया अभी क्रूड ऑयल में। लेकिन जो दोस्तों यहाँ पर क्रूड ऑयल में जब आप ट्रेडिंग करते हैं तो लाखों में मार्जिन रखना पड़ता है आपको, क्योंकि एक लॉट से कम आप नहीं ले सकते हो mcx में। तो उसका सॉल्यूशन है कि आप USOIL में ट्रेडिंग कीजिए। USOIL में आप सिर्फ चार डॉलर से भी ट्रेडिंग कर सकते हो। चार डॉलर का मतलब ये नहीं है कि आपको डॉलर में कन्वर्ट करके डालना पड़ेगा। डालना तो आपने पैसा जो डिपॉजिट करना है एक्सनेस पर, वो आपने इंडियन करेंसी में ही करना है, वो ऑटोमेटिकली जो है कन्वर्ट हो जाता है यूएस डॉलर में और फिर आप वहाँ पर उसके अकॉर्डिंग ट्रेडिंग करते हो। वापस जब आप पैसा विड्रॉ करते हो तो आप ऑटोमेटिकली वो इंडियन करेंसी में कन्वर्ट होकर के ही आपके पास आ, आता है। तो आप उस यहाँ पर मैंने आई बटन में वीडियोस दे रखी हैं, कैसे अकाउंट ओपन करना है एक्सनेस का, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करना है, तो आप उन वीडियोस को देखिए और अपना जल्दी से फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए। दोस्तों एक्सनेस जो है वो दुनिया का फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के लिए number one forex trading platform है। दूसरे जो प्लेटफॉर्म है वो बैन भी हो चुके हैं, तो मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। मैं खुद यहाँ पर जो है एक्सनेस का यूज़ करता हूँ, सालों से वीडियोस बना रहा हूँ, सालों से ही मैं एक्सनेस का यूज़ कर रहा हूँ और मेरा एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया रहा है एक्सनेस के साथ। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप यूज़ कीजिए। इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पर भी आपको एक्सनेस का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा एक्सनेस के वेब पेज पर पहुँच जाएंगे और वहाँ से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और मेरे दिए हुए लिंक से अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं दोस्तों तो आपको XAUUSD में आपको ग्यारह परसेंट लेस स्प्रेड चार्ज लगेगा। जैसे यहाँ पर आप इंडिया में ब्रोकरेज पे करते हैं वैसे ही फॉरेक्स में जो है पे करना होता है स्प्रेड, तो स्प्रेड आपको ग्यारह परसेंट लेस लगेगा। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि आप इवन ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का लॉट भी ले सकते हो, सिर्फ चार डॉलर से आप, आप ले सकते हो उसको। और सिर्फ चार डॉलर से आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया आपको इतने सी कम अमाउंट में आप, आप जो है इतना बढ़िया ट्रेड कर सकते हो। और USOIL ही नहीं, आप गोल्ड, सिल्वर वगैरह वगैरह में भी ट्रेड कर सकते हो। और दोस्तों एक और खासियत यह है कि चौबीस घंटे में से तेईस घंटे मार्केट चली रहती है, जिस टाइम mcx क्लोज भी हो जाता है उस टाइम भी यहाँ पे आप ट्रेडिंग कर सकते हो, किसी भी टाइम ट्रेडिंग कर सकते हो। साथ ही इनका कस्टमर केयर सपोर्ट बहुत ज़बरदस्त है। ट्रेडिंग व्यू के जैसा इनका प्लेटफॉर्म है अपना, जहां पूरे इंडिकेटर्स लगते हैं, सारे के सारे इंडिकेटर्स, जितने मर्जी इंडिकेटर्स यूज़ कीजिए, तो बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है दोस्तों। और इनका कस्टमर केयर सपोर्ट भी बहुत ज़बरदस्त है। तो दोस्तों जल्दी से अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर लीजिए यहाँ पर, और इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ से आप लिंक पे क्लिक कर दीजिए और ये वीडियोज़ भी आप देखिए यहाँ पर कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करना है, उनका लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि क्या रहेगा USOIL में। USOIL में दोस्तों यहाँ पर अभी फ़िलहाल रेड कैंडल की क्लोजिंग यहाँ पर हमें देखने को मिली है। तो यहाँ पर जो है हमारा नेक्स्ट TARGET sixty eight point zero five रह सकता है और उसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पे sixty seven point seventy one और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो उस, उसके बाद हमारा नेक्स्ट TARGET sixty seven point forty three रहेगा। जबकि ऊपर की तरफ के लिए दोस्तों यहाँ पर सिक्सटी एट पॉइंट फोर्टी फोर के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर नेक्स्ट TARGET यहाँ पर सिक्सटी एट पॉइंट एटी सेवन और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET sixty nine point twenty two और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पे सिक्सटी नाइन पॉइंट फिफ्टी टू रहेगा। और दोस्तों इसके ऊपर तभी आपको जाना है अगर यहाँ पर जो आपको डाटा जो मैंने अभी आपको डिटेल में बताया, जो डाटा वाली वीडियो में है वो डाटा अगर पॉजिटिव आता है तो। दोस्तों आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं, और अगर पसंद आ रही हैं तो दोस्तों हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। जो यहाँ पे वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें आपको सबसे ऊपर एक्सनेस का लिंक मिलेगा, उसके जस्ट नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और साथ ही दोस्तों वहाँ पर हम आपको सारा डाटा का अपडेशन देते हैं कि कौन सा डाटा आया है, उसका क्या इंपैक्ट रहेगा, तो आप जो है उससे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye.